हेलो दोस्तों, ये है Stock Market Paradise. आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सेक्टर की जिसे कि 2030 तक बहुत ज़्यादा ऊपर ले जाना है हमें। गवर्नमेंट पॉलिसी पे पॉलिसी ला रही है कि इस सेक्टर को हमें ऊपर ले जाने के लिए बहुत ज़्यादा काम करना है। क्यों? क्योंकि जो हमारा एक्सपोर्ट है वो आप देखेंगे कि पेंडेमिक के पहले से यानी कि 2019 से आप देखेंगे दिसंबर से ये नीचे गिरना जब शुरू हुआ तो गिरता ही जा रहा है और अभी भी आप देखोगे तो ज़्यादा इसमें गिरावट ही देखने को आपको मिलेगी। लेकिन अब धीरे धीरे इसमें हम बूस्ट लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट अच्छी पॉलिसी ला रही है इस सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए। देखिए, आने वाले टाइम में अगर आपको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना है, अगर आप चाहते हैं कि 10 से 15 साल में आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाएं, तो इसके लिए आपको एक चीज़ करनी पड़ती है, वो ये कि आपको बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है कि आने वाले 10 से 15 साल ये किस सेक्टर के होने वाले हैं। एक सेक्टर के बहुत ज़्यादा परसेंटेज आपको देखने को मिलेगी कि इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होने वाली है। सब सेक्टर आगे जाते हैं, देखिए आगे तो सारे सेक्टर जाएंगे, एक परसेंट जाएगा, कोई पाँच परसेंट जाएगा, लेकिन अगर कोई बीस परसेंट जाता है तो इसमें अच्छा इन्वेस्ट करना रहेगा या इसमें, आप खुद सोचिए। इसमें आपका अगर सौ रुपये का अगर एक सौ एक रुपया हो रहा है, यहाँ पे आपका सौ रुपये का एक सौ बीस रुपया हो रहा है, तो कहाँ पे ग्रोथ अच्छी हो रही है इस पे। तो यही हमें पता लगाना होता है कि कौन सा सेक्टर है जो आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा ग्रोथ पकड़ने वाला है। तो जिस सेक्टर की हम बात कर रहे हैं उसको डिटेल में समझते हैं। ऐसा आपको किसी ने नहीं समझाया होगा, ये पहली वीडियो मैं बना रहा हूँ इतनी डिटेल में, आप समझिए अच्छे से। यहाँ पे देखिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है, वो यहाँ पे क्या करती है, रिपोर्ट लाती है वर्ल्ड TEXTILE की, यानी कि वर्ल्ड में जो TEXTILE इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जा रहा है वो किस कंट्री से किस परसेंटेज में किया जा रहा है। तो ये जो ट्रेड है, ये जो रिपोर्ट है उसको आप अच्छे से समझिए। और इसमें अपैरल यानी कि क्लॉथिंग की भी जो ट्रेड होती है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है, उसके बारे में भी यहाँ पे बताया गया है। तो ये 2019 का डेटा है, उसके बाद हम अगले साल का डेटा देखेंगे। तो यहाँ पे आप समझिए, देखिए चाइना का एक्सपोर्ट देखिए, चाइना का यहाँ पे TEXTILE में टॉप टेन एक्सपोर्ट ऑफ TEXTILE 2019, यहाँ पे बिलियन डॉलर की बात हो रही है, याद रखिएगा बिलियन डॉलर की। और ये परसेंटेज देखेंगे हम कितना चेंज हुआ है एनुअली। तो आप देखिए यहाँ पे 2018 में, यहाँ पे आप देखिए 90 बिलियन, 90 यहाँ पे बिलियन डॉलर पे आपको देखने को मिला था यहाँ पे इसका एक्सपोर्ट। तो ये कितना ज़्यादा बढ़ा है, ये सॉरी 90 है, 90 बिलियन डॉलर से ये 119 डॉलर हो गए, 119.6 डॉलर। ये बिलियन में है, सारा बिलियन में है डेटा। तो यहाँ पे देखिए कितनी ज़्यादा ग्रोथ हुई है, इतनी।
फिर अगर आप यूरोपियन का देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑलमोस्ट फिफ्टी पर फिफ्टी यहाँ पे बिलियन डॉलर था, यहाँ से सिक्सटी सिक्स बिलियन डॉलर हो गया, बहुत ज़्यादा है, अच्छी परसेंटेज यहाँ पे हुई है। लेकिन यहीं पे अगर आप इंडिया का देखेंगे तो यहाँ पे फिफ्टी फाइव या फिफ्टी सिक्स आपको देखने को मिलेगा बिलियन डॉलर, यहाँ से कितना ज़्यादा डाउन गया है, बहुत ज़्यादा, सेवनटीन पॉइंट टू डॉलर हो गया है, seventeen point two billion dollar बहुत ज़्यादा कम होता है, इतना ज़्यादा आपको चेंज देखने को मिलेगा। ये माइनस में है, हमारा माइनस में है, इन दोनों का, चाइना का और यूरोपियन का, ये आपको पॉजिटिव में देखने को मिलेगा, यानी कि इनका प्लस में देखने को मिलेगा। तो माइनस में जा रही है हमारी जो TEXTILE SECTOR है। तो ये बाकी कंट्रीज से हमें लेना देना नहीं, क्योंकि हमें जो कम्पीट करना है इन दोनों से करना है, क्योंकि हम इन दोनों के ही लाइन में खड़े हैं। क्योंकि टॉप थ्री एक्सपोर्टर में अगर देखा जाए तो टॉप थ्री पे हम आते हैं, टॉप थ्री पे फर्स्ट पे कौन है, चाइना, दूसरे पे यू यूरोपियन। तो यहाँ पे हमें समझना है चीज़ को कि किस तरीके से TEXTILE को आगे लाया जा सकता है। तो यहाँ पे वैल्यू एक्सपोर्ट आपने देखी कि यहाँ पे 17.2 बिलियन डॉलर इंडिया की है, 66.3 यूरोपियन की है और 119 यहाँ पे बिलियन डॉलर आपको देखने को मिली चाइना की। एनुअल परसेंटेज में हमारा जो इंडिया का TEXTILE SECTOR है वो गिरा हुआ है, यानी कि आपको जो लास्ट ईयर में देखेंगे 2018 का अगर देखेंगे तो वहाँ से यहाँ पे आपको रिडक्शन देखने को मिलता है। तो अब इसको हम अगले साल में अगर देखें, यहाँ पे आप समझिए थोड़ा और इसमें अगर क्लोथिंग में और देख लें तो क्लोथिंग में आप देखिए कि किस तरीके से हैं सारी चीज़ें। चाइना वन फाइव वन यानी कि एक सौ इक्यावन पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर यहाँ पे एक्सपोर्ट करती है इतने का। <clears throat> ये आपको सॉरी <clears throat> यहाँ पे आप देखेंगे, ये यहाँ पे पॉइंट देखिए, सेवेंटी डॉलर मान सकते हैं, सेवेंटी बिलियन डॉलर यहाँ से ये इतना ज़्यादा, कितना ज़्यादा बूस्ट कर गया केवल एक साल में। 2018 में यहाँ पे थी और 2019 में यहाँ पे बहुत ज़्यादा बूस्ट है। यहीं आप यूरोपियन का देखेंगे, यहाँ पे आपको 100, यहाँ पे 98 बिलियन डॉलर देखने को मिल रहे थे, ये अब 135.6 बिलियन डॉलर है, बहुत आगे। बे जो बांग्लादेश है उसका भी हमसे जो एक्सपोर्ट है वो ज़्यादा है क्लॉथिंग में, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो यहाँ पे देख रहे थे आप 110 बिलियन डॉलर यहाँ पे देख रहे थे, लेकिन इसका जो डिक्रीज हुआ है हुआ है, लेकिन फिर भी अभी भी डिक्रीज होने के बाद भी 2019 में आप देखोगे बांग्लादेश ऊपर है हमसे एक्सपोर्ट में क्लॉथिंग में। तो 33.6 बिलियन डॉलर का आपको मार्केट देखने को मिलता है बांग्लादेश का वर्ल्ड में। फिर वियतनाम आती है और फिर आती है इंडिया। इंडिया का देखिए यहाँ से गिरा हुआ है 115 डॉलर से ये गिरा हुआ है, 115 बिलियन डॉलर से ये गिरकर हो गया है thirty point thirty sorry seventeen point two billion dollar, बहुत कम है। 17.2 बिलियन डॉलर बहुत कम हो, हो गया है, इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो गवर्नमेंट है उसने क्या किया उस टाइम पे इन्होंने TEXTILE SECTOR पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। TEXTILE SECTOR बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, ये गवर्नमेंट को अभी पता चला, क्योंकि इसमें जो आप फार्मर्स देखेंगे वो इसमें जुड़े हुए होते हैं। हर एक रूरल आदमी इसमें जुड़ा हुआ होता है TEXTILE SECTOR में, क्योंकि धागे वो बनाते हैं, जो पौधे होते हैं वो उखाड़ के लाते हैं, तो सारे काम वही करते हैं। फिर बाद में ये, ये जो रॉ मटेरियल है वो इंडस्ट्री में जाता है, तब जाके उससे धागा बनता है और फिर अगर दूसरी इंडस्ट्री में जाएगा तो आपको देखने को मिलेंगे क्लॉथ। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। लेकिन यहाँ पे हमने क्या किया, गवर्नमेंट ने TEXTILE पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। फिर अगले साल का अगर हम डेटा देखेंगे 2020 का, तो आप पे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्ट ने बताया कि वर्ल्ड जो TEXTILE है उस और क्लोथिंग है उसमें ट्रेड आपको किस तरीके से देखने को मिलती है 2020 में। ये आप देखेंगे रिपोर्ट आती है 2021 में और इसकी आई थी 2020 में, यानी कि आपको हर एक साल बाद ही डेटा देखने को मिलता है, क्योंकि सारी चीज़ें आपको इकट्ठा करनी पड़ती हैं। तो ये आपको अब जैसे 2021 का अगर आप डेटा देखेंगे तो ये आपको 2022 के आपको मई में देखने को, अप्रैल या मई में देखने को आपको मिलेगा। तो तब हम 2021 का डेटा देखेंगे। तो अभी आप देखिए कि यहाँ पे जो TEXTILE है वो किस तरीके से देखने को मिलती है। चाइना का देखिए, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि इतना ज़्यादा यहाँ पे, यहाँ पे आपको यहाँ पिछले वाले में दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे कितना था 151.6 बिलियन डॉलर, यहाँ पे कितना है 154.1 बिलियन डॉलर, यानी कि फिर से इसने इंक्रीज लिया है, फिर से इतना ज़्यादा इसमें इंक्रीज देखने को मिला है। तो इनकी जो सेक्टर है वो बढ़ता ही जा रहा है, 28.9% इनका सेक्टर बढ़ा है, तो बहुत ज़्यादा है। 154 बिलियन डॉलर अगर किसी का मार्केट है एक्सपोर्ट में तो बहुत बढ़िया चीज़ होती है ये। फिर वहीं पे आप देखेंगे यूरोपियन यूनियन का, तो इनका भी बढ़ा हुआ है 3.4% से, तो इनका जो हो गया 64 डॉलर हो गया, सिक्सटी, सिक्सटी फोर बिलियन डॉलर। अब मैं बार बार बिलियन बोलूँ नहीं बोल पाऊँ तो आप ज़्यादा सोचिएगा नहीं कि मैंने बिलियन नहीं बोला, क्योंकि बिलियन में ही बात हो रही है। फिर आप देखेंगे इंडिया का 15 डॉलर है, 15 डॉलर, और ये यहाँ पे रिडक्शन हुआ है। पिछली बार हमने क्या देखा था, कितना था यहाँ पे आपको देखने को मिला था इंडिया का, यहाँ पे एक सेकंड देखते हैं, ये देखिए 17.2, 17.2 देखने को मिल रहा था, और यहाँ पे कितना देखने को मिल रहा है 15। तो क्या हुआ, रिडक्शन हुआ ना, ये 2020 में पेंडेमिक के टाइम पे देखने को मिला। तो आपको जो इंडिया का सेक्टर है वो गिरता हुआ ही नजर आएगा। 2 से 3 सालों का अगर आप डेटा देखेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि बहुत ज़्यादा गिर चुका है, ऑलमोस्ट आप मान लीजिए 50% तो गिर ही चुका है। तो इसको हमें बूस्ट करना है, किस तरीके से हम बूस्ट करें, यही गवर्नमेंट पॉलिसी पे पॉलिसी ला रही है कि हमें इसको बूस्ट करना है, कम से कम हम इनकी टक्कर में खड़े तो हो पाएँ। क्योंकि हम देखिए माना कि टॉप 3 एक्सपोर्टर में हम आते हैं, लेकिन क्या इसके मुकाबला कर पा रहे हैं हम, इसका मुकाबला कर पाएँगे? कहाँ पे हमारा ग्राफ है, इन सब के साथ हमारा ग्राफ है, हम बस इनसे थोड़ा सा ऊपर हैं, इसीलिए हम टॉप 3 में आ गए।
अदरवाइज इन दो से तो टक्कर ही नहीं ले पा रहे हम। तो इनसे हमें टक्कर लेनी है। गवर्नमेंट की यही पॉलिसी चल रही है कि हमें बहुत ज़्यादा काम करना है TEXTILE में। और अगर आप क्लोथिंग में देखेंगे तो इंडिया फिर से क्लोथिंग में आपको गिरता हुआ नज़र आएगा। यहाँ पे क्लोथिंग में कितना था 17.2 और यहाँ पे कितना हो गया है 13। तो 13 तो बहुत ही कम हो जाता है। तो इंडिया बार बार TEXTILE में फिसलती ही जा रही है। तो इसमें हमें ग्रोथ कैसे लानी है ये हमें देखना है। तो ग्रोथ लाने के लिए बार बार गवर्नमेंट यही बता रही है कि आप जो TEXTILE से जुड़े हुए हों तो आप इसमें थोड़ा सा प्रमोशन कीजिए, चीज़ों को आगे ले जाइए, अपने जो नई नई टेक्नोलॉजी से अपने क्लोथ बनाइए, TEXTILE को और ज़्यादा इम्प्रूव कीजिए। तो गवर्नमेंट भी यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा काम कर रही है और बूस्ट करने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही है, क्योंकि हमारा जो एक्सपोर्ट है वो कम होता जा रहा है और उसे हमें आगे ले जाना है। गवर्नमेंट यही 2-3 साल पहले सोच लेती कि 3 साल पहले अगर सोच लेती, 2018 में ये सोच लेती तो बहुत ज़्यादा आगे निकल जाते हम, हो सकता था कि इसको भी हम पीछे कर देते। लेकिन ये ज़्यादा लेट नहीं हुआ है हमसे, हम अभी भी कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास TEXTILE बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और इसमें जो आपको कंपनीज देखने को मिलती है उसमें कि एक अच्छी कंपनी आपको देखने को मिलती है riba textile. ट्राइडेंट की हम बहुत बार बात कर चुके हैं, आप यहाँ पे अपना अगर रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। TEXTILE में बहुत ज़्यादा बूस्ट देखने को मिलेगा आपको 2030 तक। देखिए यही सच्चाई है, TEXTILE अगर बूस्ट नहीं करेगी तो आपको क्लोथ सारे बाहर से लेने पड़ेंगे। TEXTILE का जो भी धागा आपने देखा होगा, धागा समझ रहे हैं आप, धागा जिससे आप बहुत सारे काम करते हैं, जो आप कपड़े पहने हो अभी वो धागे से बने हुए हैं, तो वो आपको एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने पड़ेंगे। अभी आप एक्सपोर्ट करते हो, ऐसी कंडीशन ना जाए कि आपको इंपोर्ट करने पड़ जाएँ। तो यहाँ पे हमें ऐसी कंपनी निकालनी है जिनका पी रेशियो आपको कम देखने को मिले, यानी कि जिनकी आने वाले Time में बहुत अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिले। तो यहाँ पे हम riba textile की आज बात करते हैं कि riba textile किस तरीके से काम करती है। riba textile का अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो अड़तालीस हज़ार देखने को मिलता है, बहुत ही कम आपको देखने को मिलता है। और करंट प्राइस आप देखेंगे फिफ्टी रुपीज़। यहाँ पे बुक वैल्यू आपको ज़्यादा देखने को मिलती है 71.7%, यानी कि आपको जो करंट प्राइस है वो सी एम पी आपको करंट मार्केट प्राइस ये आपको बुक वैल्यू से कम देखने को मिलता है। और स्टॉक का पी रेशियो 8.47 है, अच्छा है, आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। आने वाले Time में ये बहुत अच्छी से ग्रोथ कर सकता है। आर ओ सी ई देखेंगे 9.47 है और R O E return on equity अच्छी देखने को मिलती है 8.83। कंपनी ने जो 52 वीक का हाई लगाया है ये है 73 और लो है 30। कंपनी ने अभी तक डिविडेंड नहीं दिया है क्योंकि ये ऑलमोस्ट आपको अभी कंसोलिडेट फेज में देखने को मिलेगी। जब भी इसमें बूस्ट आएगा ये कंपनी भी डिविडेंड देगी। एक शेयर की अगर फेस वैल्यू देखें तो दस रुपये देखने को मिलती है। अब बात करते हैं कि riba textile किस तरीके से काम करती है। riba textile एक्सपोर्ट करती है ओरिएंटेड टेरी टॉवल्स। टेरी टॉवल्स आप जानते होंगे जो बाथरूम में यूज होते हैं, आप जो टॉवल्स यूज करते हैं वही।
और टक्ड रफ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ये बनाती है और ये न्यू दिल्ली से 100 किलोमीटर बेस पे ये हरियाणा में लोकेटेड है। riba textile का मिल जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लोकेटेड है। तो अब बात करते हैं इसके एनालिसिस की कि किस तरीके से ये कंपनी हमें देखने को मिलती है। देखिए ट्रेड बहुत अच्छे से कर रहा है इसका स्टॉक, पॉइंट सेवेंटी टाइम्स आपको बुक वैल्यू से नीचे देखने को मिल रहा है। कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा। अब इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हाँ सेल्स नहीं बढ़ी हैं, यहाँ पे आप देखेंगे कि डिविडेंड नहीं पे किया है, लेकिन रिपीटेडली यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। ठीक है, ये हम कौन से नहीं मानते। अगर कोई कंपनी डिविडेंड नहीं देती तो इसका मतलब ये नहीं कि कौन सा है। वॉरेन बफे जी की एक कंपनी है वो कभी डिविडेंड नहीं देती, तो क्या उसका कौन सा हो गया? नहीं। लेकिन रिपीटेडली प्रॉफिट अगर बना रही है तो वही अच्छी चीज़ होती है किसी भी कंपनी के लिए। तो ये रिपीटेडली प्रॉफिट बना रही है। कंपनी की जो सेल्स हैं वो थोड़ी डाउन हुई है। मैंने आपको बताया कि जो मार्केट है आपको डाउन देखने को मिला है इंडियन TEXTILE का। Company has low return on equity, ठीक है, 11.75 आपको एफडी से तो अच्छा ही देखने को मिलता है और आने वाले Time में हो सकता है कि ये आपको 15 से 20% भी देखने को मिले, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे सेक्टर में ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। और फिर अगर अगर हम आगे देखें कि क्वार्टरली रिजल्ट कैसा देखने को मिलता है कंपनी का, तो यहाँ पे आप देखिए सेल्स यहाँ पे कंपनी करती है जून 2021 में 43.54 करोड़ की। यहाँ पे एक्सपेंसेस कितने होते हैं 40.07 करोड़ के। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको इतने का हो गया और जो टैक्स वगैरह है वो सब काट कर आपको यहाँ पे होता है इतना प्रॉफिट 1.38 करोड़ का यहाँ पे कंपनी नेट प्रॉफिट जनरेट करती है। तो ठीक है, कंपनी आप ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए year on year company profit में ही है, कभी भी ये लॉस में तो नहीं गई। जो भी इसका स्टॉक ट्रेड किया हो, चाहे वो डाउन गया हो अप गया हो, लेकिन कंपनी कभी भी डाउन नहीं गई। कंपनी हमेशा प्रॉफिट बनाती ही रही है। जो ईयर ऑन ईयर आप प्रॉफिट देखेंगे वो भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे हम बात करें प्रॉफिट और लॉस में, तो यहाँ पे देखिए 214 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुई हैं, 199 करोड़ की यहाँ पे एक्सपेंसेस हैं और सब निकाल के अगर नेट प्रॉफिट देखें तो 6 करोड़ का आपको देखने को मिलता है। ठीक है, अच्छा है, कंपनी अच्छे से काम कर रही है, क्योंकि यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे नेगेटिव में नहीं गई, देखिए यहाँ पे नेगेटिव में नहीं गई, लेकिन यहाँ पे एक एक करोड़ बनाती जा रही है। फिर मार्च 2007 में आप 17 में आप देखेंगे 4 करोड़, 5 करोड़, 8 करोड़, 7 करोड़। यहाँ पे मार्केट हमारा इंडियन TEXTILE का गिरा है, लेकिन इसके बाद भी ये कंपनी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाई है, यहाँ पे 6 करोड़। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। फिर अगर हम देखें यहाँ पे इन्वेस्टर शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखते हैं इस कंपनी का, तो यहाँ पे देखिए आप प्रमोटर्स जो हैं 61.85 देखने को मिलते हैं, 61.85% यहाँ पे प्रमोटर देखने को मिलते हैं। और ये जानते हैं कि आने वाला जो Time है वो TEXTILE का है। TEXTILE हमारे देश का, देखिए TEXTILE वर्ल्ड में पीक पे है, वर्ल्ड में बहुत अच्छे से चल रहा है, लेकिन जो हमारा एक्सपोर्ट है एक्सपोर्ट कब होगा? जब हम यहाँ पे TEXTILE बनाएंगे। हमारे यहाँ TEXTILE पे उतना ज़्यादा काम नहीं हो रहा है, इसीलिए हमें उसे बढ़ाना है। ये नहीं कि हमारा एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है, बन रहा है बराबर, नहीं, बन भी नहीं रहा है। यहाँ पे TEXTILE पे लोग काम नहीं कर रहे हैं। अगर बनेगी कोई चीज़ तभी तो एक्सपोर्ट होगी। ये नहीं कि हमारे घर में रखी और हम एक्सपोर्ट नहीं कर रहे। तो हमें बनाना है। बनाने से क्या होगा? एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा तो यहाँ पे लोगों के पास पैसा आएगा, कंपनी पैसा बनाएगी। तो प्रमोटर यहाँ पे अच्छे से जानते हैं कि आने वाला जो Time है 10 से 15 साल ये TEXTILE का होने वाला है और ये अच्छे से नज़र लगाएं बैठे हुए हैं TEXTILE में। देखिए आप यहाँ पे देखिए, हमेशा हिस्सेदारी आपको यहाँ पे बढ़ती हुई देखने को मिली, फिर यहाँ से कम नहीं हुई, कभी भी आपको कम देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ पे जो प्लेज है वो भी जो होल्डर्स हैं उन्होंने नहीं ले रखी है, प्लेज नहीं किए हुए हैं अपने जो शेयर्स हैं उनको। फिर पब्लिक आपको देखने को मिलती है 38.14%। यहाँ पे पब्लिक थोड़ी सी यहाँ पे आपको गिरती हुई नज़र आएगी, क्योंकि इन्हें ज़्यादा फ़ायदा चाहिए होता है और इन्हें फ़ायदा नहीं मिलता तो ये उस सेक्टर से निकलते हुए आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन आने वाले Time में आपको ये अच्छा सा ये सेक्टर अच्छे तरीके से आपको प्रॉफिट लाकर देगा। और भी कंपनी है TEXTILE SECTOR की, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि मैं सारी जो TEXTILE की कंपनी अच्छी जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है उनके बारे में अगर आपको बताऊं और एक अलग से वीडियो बनाऊं TEXTILE की जो कंपनी है फंडामेंटली उनके बारे में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और मुझे ये कमेंट बॉक्स में ये भी बताइए कि आपको किस तरीके से ये एनालिसिस लगा, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको ये वीडियो पेश की है जिसमें कि मैंने आपको एक्सपोर्ट और जो इम्पोर्ट है उनके बारे में सब कुछ बताया। सॉरी, इम्पोर्ट तो हमारा कंट्री करता ही नहीं है TEXTILE में, तो हाँ क्लॉथिंग में ज़रूर करता है, थोड़ा बहुत होता है, लेकिन आपको जो TEXTILE है उसमें आपको इम्पोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो किस तरीके से आपको ये एनालिसिस लगा ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं बनाया है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ पे जाके आप स्टॉक में अपना डीमैट अकाउंट बना सकते हैं। आप स्टॉक आपको बहुत ही अच्छा ब्रोकरेज हाउस देखने को मिलता है, बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में आप यहाँ पे अपना सॉरी बहुत ही कम चार्जेज में आप अपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। और जाइए अपनी फैमिली के सभी के आप डीमैट अकाउंट बनाइए, मम्मी का, पापा का, जिससे कि आपको आने वाले Time में आईपीओ में अप्लाई करने को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप थोड़ी सी मेरी मदद कर सकते हैं। आप जब भी डीमैट अकाउंट ओपन करें मेरे लिंक से ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको 1000 का ब्रोकरेज फ्री मिल जाएगा। यानी कि अगर आपके 1000 तक जो ब्रोकरेज जनरेट होता है वो आपका माफ़ हो जाएगा। यहाँ पे आपको 1000 के ऊपर रुपए देने पड़ेंगे, तो 1000 रुपये का आपको फ़ायदा मिलेगा। आप लिंक पर जाकर अपना डीमैट अकाउंट बनाइए।